कि हम indian polity and constitution पढ़ा रहे थे तो इसमें भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है, जिसमें अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के बीच, थर्टी फाइव के बीच मूल अधिकार या मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। तो डायरेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं कि ये एमसीक्यू वगैरह नहीं है मतलब NCERT बेस को हम लेके चल रहे हैं कि मूल अधिकार या मौलिक अधिकार। तो मतलब जैसे जब इंडिया पाकिस्तान ये सब बीच विभाजन हो गया जगह जगह और सारे मुद्दाएँ होने लगी और जगह जगह मतलब जब अधि बड़े बड़े अधिकारी हो गए तो वो क्या करते थे कि मतलब लोगों का शोषण करने लगे कि हम अधिकारी हैं, हमारे हाथ में ये सब जनता को जैसे चाहेंगे वैसे नचाएँगे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मूल अधिकार या मौलिक अधिकार की जनता का भी कुछ अधिकार है ना कि आप अधिकारी हो गए तो आप घमंड करेंगे या ऐसे ऐसे ऊँचे बड़े जब शोषण करने लगे तो उसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार या मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है, उसको देख के बनाया गया है। उसके बाद इसमें अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के बीच आपको मूल अधिकार मिलेंगे और इसमें भी मतलब डिवाइड किया गया है कि बारह से पैंतीस में भी आते हैं समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, मतलब उसके बाद धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये सब इसके बीच में आएँगे, हम उसको भी डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए माई इंडिया के साथ। तो फिर यहाँ पे मूल अधिकारों का सर्वप्रथम मतलब ये कि हिस्ट्री अब हम जानेंगे कि मतलब उस समय जब मूल अधिकार के की जनता का भी कुछ होगा तो उस समय जो कि हिस्ट्री निकल के आएगी कैसे कैसे इसका मतलब सूत्रपात हुआ कि कैसे ये बनी। तो यहाँ पे एक जनरल सा हिस्ट्री दिया गया, उसको भी हम जानेंगे, क्योंकि अगर ये आप जानते रहेंगे तो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप जाएँगे, चाहे यूपीएससी हो चाहे जो हो, दुनिया भर का इधर उधर से हमसे मतलब नहीं, हम डायरेक्ट आपको दे रहे हैं। पढ़ना हो तो सब्सक्राइब वब्सक्राइब हम नहीं कहेंगे करने के लिए, दो ही लोग रहेंगे, पढ़े न पढ़े मत पढ़ें। और रही बात मूल अधिकारों का सर्वप्रथम विकास ब्रिटेन में तब हुआ जब बारह सौ पंद्रह ईस्वी में सम्राट जॉन को ब्रिटिश जनता ने प्राचीन स्वतंत्रताओं की मान्यता प्रदान करने हेतु मैग्ना कार्टा पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया। तो एक हिस्ट्री है वहाँ की, मतलब जब सरकार मनमाना रूप से सब कुछ काम कर रही थी तो एक जिसमें से हिस्ट्री दिखाया गया कि मूल अधिकारों का विकास ब्रिटेन में तब हुआ। तो यहाँ पे ब्रिटेन के की भी जनता के मूल अधिकारों को बात किया गया है। तो यहाँ पे सम्राट की जान ब्रिटिश जनता को प्राचीन स्वतंत्रताओं की मान्यता प्रदान करने के लिए मैग्ना कार्टा पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया कि मतलब जैसे जगह जगह मतलब ज़मीन जायदाद ये सब तो उच्च अधिकारी ज़बरदस्ती शोषण कर ले रहे थे, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये सब बनाया गया है। तो यहाँ पे शोषण का भी अधिकार आपको मिलेगा, जो कि अनुच्छेद तेईस से चौबीस के बीच आएगा। तो यहाँ पे मूल अधिकारों को एक जनरल सा यहाँ पे ब्रिटेन का मुद्दा है, वहाँ पे ज़बरदस्ती होती मैग्ना कार्टा पे हस्ताक्षर करवाने के लिए बाध्य वगैरह सब कराते थे तो उसी को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। उसके बाद ब्रिटिश की जनता सोलह सौ नवासी ईस्वी में सम्राट को उन अधिकारों के विधेयक पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य बाध्य कर दिया जो उनके सम्राटों द्वारा समय समय पर जनता को दिए जाते थे। तो मतलब जो जनता को अधिकार था, उस अधिकार को सरकार सरकार ज़बरदस्ती मनमाना तरीके से से शोषण कर रही थी। तो उसी को ध्यान में रखते हुए जब भारतीय संविधान बन रहा था तो उसमें भी उस दिया गया कि नहीं, भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार या मौलिक अधिकारों को दिखाया दिखाया गया है, ताकि सरकार मनमाना ढंग से किसी का शोषण वगैरह सब नहीं कर सके। यहाँ के जनता का भी अधिकार है तो उसी को यहाँ पे दिखाया गया है। तो ये भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार या मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है, जिसमें अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के बीच मूल अधिकार या मौलिक अधिकार आते हैं। तो यहाँ तक हमने हिस्ट्री जाना और कुछ संयुक्त राज्य राज्य अमेरिका का मतलब जो है उसके विषय में भी जानेंगे कि वहाँ में भी कैसे हिस्ट्री था। तो संयुक्त राज्य अमेरिका के मूल संविधान में मूल अधिकारों का उल्लेख नहीं किया गया। फ्रांस की जनता मानव अधिकारों के प्रति कितनी सजग थी कि वहाँ सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस के लुई सोलहवें को फांसी पर चढ़ा दिया गया जी गया था। तो मतलब जगह जगह जब अत्याचार बढ़ने लगे अधिकारियों के उच्च अधिकारियों को तो मतलब जो जनता को मतलब फांसी चढ़ा दे रहे हैं क्या क्या तो यहाँ पे लुई सोलहवां जो था उसको फांसी चढ़ा दिया गया क्योंकि उसने जनता के मूल अधिकारों का उल्लंघन किया। तो मतलब ये अधिकार बना दिया गया, उसने जनता के जो मूल अधिकार उससे का उल्लंघन किया, इसलिए वहाँ पे फांसी पे चढ़ा दिया। तो एक जनरल था ये हिस्ट्री निकल के आता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमारे भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार या मौलिक अधिकारों का वर्णन अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के बीच किया गया हो। अगर इसके पहले वीडियो आप नहीं देखे तो बार आप देख लेंगे कि इसमें अनुच्छेद एक से लेके अनुच्छेद ग्यारह तक का पूरा वर्णन किया गया है, उसको हम रिपीट नहीं करेंगे। और जिसमें से मूल अधिकारों में क्या क्या आते हैं तो फिर उसको हम भी आपके साथ डिस्कस करेंगे मूल अधिकार में और सब क्या क्या आते हैं। तो ज़रा सा हिस्ट्री पहले देख लेंगे, उसके बाद फिर हम डिस्कस करेंगे। तो संविधान के मतलब जब बन रहा था तो संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन योजना करने के लिए कैबिनेट मिशन can कैबिनेट मिशन द्वारा सुझाव दिया गया कि मूल अधिकार अल्पसंख्यकों के अधिकार की सिफारिश करने के लिए एक समिति का गठन मतलब किया गया है। इसमें संविधान के सरदार पटेल और उसके बाद और सब लोगों ने जो बैठक ली तो उसमें से मतलब एक बार हम डायरेक्ट मोटी मोटा आपके आँख से गुजर देने ताकि मतलब आपको याद रहे किसी भी एग्ज़ाम। तो सिफारिश के लिए इसके संविधान सभा ने सरदार पटेल की अध्यक्षता में परामर्श समिति का गठन, इसके बाद जे बी कृपलानी की अध्यक्षता मूल अधिकारों की सिफारिश करने के लिए उप समिति की गठन की, जिसमें सिफारिशों के आधार पर संविधान के मूल अधिकारों शामिल जब संविधान के, अब यहाँ से देखिए मतलब जो आता है उसी को डिस्कस कर रही है। हम तो चाहते तो हम भी छोड़ देते, लेकिन एक बार ये सब आँख से गुजर जाने से ऐसे होता है कि मतलब कि क्या यूपीएससी हो तो छोटे छोटे क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से उठा दे तो इससे आपको दिमाग में चला जाएगा। और जब संविधान के प्रवर्तक किया गया तो उस समय मूल अधिकारों की संख्या सात थी, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे द्वारा संपत्ति अर्जन के मूल अधिकार समाप्त करके इस अधिकार के विधेयक बना दिया गया। तो ये एक जनरल सा कॉन्सेप्ट था कि जब उस समय जब बन रहा था तो मूल अधिकारों की संख्या, लेकिन चौवालीस संशोधन द्वारा सत्रह सौ अठहत्तर द्वारा संपत्ति अर्जन के करने के लिए मूल अधिकार समाप्त करके इस अधिकार को विधेयक बना दिया गया। तो ये भी हम चाहते छोड़ देते, बता देते कि चार ऑप्शन है, इसमें से एक मार दीजिएगा। तो ये ऐसे नहीं पूछ, जब तक आप पूरा डिटेल नहीं पढ़ेंगे सब बेकार है। रही बात तो मूल अधिकार पे आ गए तो इसमें मूल अधिकारों में एक समानता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता, शोषण, धर्म, शिक्षा, संवैधानिक, ये जिसमें से इसमें विभिन्न प्रकार की कैटेगरियाँ हैं, अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के बीच। तो अब कौन कौन से आते हैं तो समानता का अधिकार चौदह से अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अट्ठारह के बीच, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस से अनुच्छेद बाईस के बीच, और शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस से अनुच्छेद चौबीस के बीच, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अनुच्छेद अट्ठाईस के बीच, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस से तीस के बीच, इसके संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस, और यहाँ केवल नागरिकता को मूल अधिकार जो कि मतलब ये दिखाया गया है। तो टाइम न लेते हुए मूल अधिकार पे हम आ गए थे, तो फिर हम कंटिन्यू आगे बढ़ेंगे। अब रही बात तो मतलब जैसा कि मतलब भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएँ में क्या क्या है तो उसको हम डिस्कस कर रहे हैं, जो कि मतलब सारे डायरेक्ट हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषता यह है कि इसके भाग तीन में अनुच्छेद बारह से से तीस तक तथा बत्तीस से पैंतीस तक कुल तेईस अनुच्छेदों में व्यक्तियों के मूल अधिकारों के संबंध में इतना व्यापक वर्णन किया गया है कि जितना विश्व में किसी भी लिखित संविधान में नहीं किया गया है। तो ये भारतीय संविधान के भाग तीन में मूल अधिकार या मौलिक अनुच्छेद बारह से पैंतीस के बीच जो अनुच्छेद बने तो उसमें दिखाया गया कि इसमें अनुच्छेद तीन बारह से तीस तथा बत्तीस से पैंतीस कुल इतने व्यक्ति ये अधिकारों के संबंध में मतलब वर्णन किया गया जिस तरह के बीच में किसी लिखित संविधान में नहीं दिया गया, क्योंकि समझ लीजिए ये मोटी मोटा मुद्दा है। और इस विशद वर्णन के बावजूद संविधान के मूल अधिकारों को परिभाषित करने के लिए गौण है। तो ये सब जो कि दिया गया है। और रही बात मूल अधिकार अनुच्छेद बारह से अनुच्छेद पैंतीस के बीच आता है। मूल अधिकारों को उन अधिकारों के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के लिए आवश्यक हो। तो मतलब जो व्यक्ति के व्यक्तित्व मतलब उसके चरित्र निर्माण वगैरह के लिए आवश्यक हो तो उन्हीं अधिकारों के लिए परिभाषित किया जा सकता है कि व्यक्ति का कैसा चरित्र वगैरह हो। तो ये एक मोटी मोटा मुद्दा है। ये अधिकार व्यक्ति के बौद्धिक विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है। तो मूल अधिकार से इससे ये होगा कि लिखा रहेगा तो इससे जो जनता को ये लगेगा नहीं हमारा भी कुछ अधिकार है, सरकार मनमाना ढंग से हमारा शोषण वगैरह नहीं कर सकती कि मनमाना जब मन में फांसी चढ़ा दिया, जब मन में सूली पे चढ़ा दिया तो राजाओं के समय में था। तो इसी को ध्यान में रखते हुए ये बनाया गया है। और मूल अधिकारों का उद्देश्य, मूल अधिकारों के जो कि उद्देश्य क्या क्या है तो उसको हम डिस्कस करेंगे। तो एक ऐसी सरकार का गठन करना जिसका उद्देश्य व्यक्तियों के हितों में वृद्धि करना हो और सरकार के शक्ति के को सीमित करना जिससे सरकार के नागरिकता, नागरिकों को स्वतंत्रता के विरुद्ध अपनी शक्ति का प्रयोग न कर सके और नागरिकों के व्यक्ति का विकास करना। तो यहाँ पे मतलब जो कि हम दिखाएँ कि मतलब यहाँ पे ऐसी सरकार का गठन करना जिसका उद्देश्य व्यक्तियों के हितों के लिए हो कि मतलब इसीलिए यहाँ पे चुनाव वाला सब मुद्दा वगैरह सब दिया गया कि नहीं जनता ही चुनेगी, यहाँ पे राजशाही व्यवस्था नहीं रहेगा कि किसी को मार काट के ये हत्या का ज़बरदस्ती वहाँ पे जो उसको सूली पे चढ़ा दिया गया, उसको वो कर दिया गया, इसीलिए ये सब ध्यान और सरकार की शक्तियाँ को सीमित करना जिसके सरकार नागरिकों को स्वतंत्रता के विरुद्ध अपनी शक्ति का प्रयोग न कर सके और नागरिकों के व्यक्तित्व का विकास करना। तो यहाँ पे नागरिकों के व्यक्तित्व को विकास करने के लिए ये सब किया गया। और रही बात संविधान के अनुच्छेद तेरह मूल अधिकारों से संबंधित निम्न सिद्धांतों को शामिल किया गया। तो कौन कौन से ऐसे सिद्धांत थे? इसमें न्यायिक पुनर्विलोकन और दूसरा भावी प्रवर्तक का सिद्धांत और तीसरा पृथक पृथकरणीकरण का सिद्धांत और उसके अत्यजन का सिद्धांत, इसके बाद आच्छादन का सिद्धांत, अधित्यजन का सिद्धांत। तो मतलब यहाँ पे एक मोटी मोटा मुद्दा है। तो एक बार हम फिर से रिपीट करेंगे, न्यायिक पुनर् पुनर्विलोकन, भावी प्रवर्तजन का सिद्धांत, पृथक रणीयता का सिद्धांत, इसके बाद अध्ययन का सिद्धांत, अधित्यजन का सिद्धांत, उसके बाद अवच्छादन का सिद्धांत। तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो thanks for watching.